नमस्काव आज मैं आपको बताऊंगी चवाली चैस्ट प्लाउज, कटिंग अंड स्टिचिंग, यहां पर देखें आपको प्रोग्लम, आती है विचेस्ट का प्लाउज हम कैसी बनाएं, तो आज मैं आपको बहुत ही आसान और सरलव तरीके से बताऊंगी है विचेश्ट का अब देखिए यहां पर जैसे हमारा ब्लाउज है ब्लाउज को हमें ऐसे करके अच्छे से रखना है अब देखिए यहां पर जैसे हमारी 22 है तो पीछे का 22 और आगे का भी 22 हमारी 44 चेश्ट हो गई अब हमें लेना यहां से लंबाई लंबाई कितनी है 13 इंच बस हमें यही दो नाप लेने हैं यहां पर सबसे पहले लंबाई देखेंगे कपड़े की जो लंबाई है वो हमारी 16 इंच की है तो आ जाएगा अब हमें यहां पर पहले जैसे हमारा 22 इंच पीछे का था एक निशा को हमें छोटा बड़ा करना है इस तरीकें से आगे कपलर हमारा देड़ इंच बड़ा होना चाहिए पीछे का हमारा साड़े चौदा इंच की लंबाई है अब हम इसको ऐसे रखेंगे अब यहां पर हमें अपना सोल्डर लेना वो छे इंच का लेना आरोमन लेंगे वो भी लेंगे हम छे इंच उसके बाद देखी गोल आई कितनी दूरी है आदा इंच की अब देखे हमें पीछे का पलत जो हमारा छोटा पाट है जो हमारा लंबाई में छोटा है ना वो हम अलग रखेंगे अब हमें यहां पे आदा इंच इस तरीके से कटिंग करना है गले की चोड़ाई हम यहां पे रखेंगे धा इंच क्योंकि है भी बलाव जे गले की लंबाई हम यहां पे रखेंगे साड़े छे इंच अब हमें लगाना है तीरे का निशान तीरे का निशान लगाएंगे हम यहां पे चोड़ा इंच पे एक इंच लेंगे हम यहां पे ऊपर की साड़ अब हमें टक्स का निशान लगाना है तक्स का निशान हम यहां पे लगाएंगे दस इंच पे अब हमारा जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगी तो बाइस का आदा करेंगे तो ग्यारा इंच यह हो गया हमारा फिटिं से तो आएगा साड़े पांच इंच दो इंच हमें इस तरीके से दूर रखना है एक निशान यहां पर दो-दो इंच की हमने दूरी रखी है सबसे पहले हमें तीरे का कटिंग करना है यहां पर आदा इंच जरूर कटिंग करें कि जोल ना आए उसके बाद यहां पर कैची का कट लगा लें यह हो गया हमारा आगे का पाट अब हमें बाजू निकालनी है यहां पर हमारी जो लंबाई है बाजू की वो है पाँच इंच तो यहां पर कपड़ा हमारा लंबाई में बारा इंच है और इस तरीके से इसका जो अर्ज है यानकि इसकी जो चोड़ाई है वो सोला इंच की है तो हम क्या करेंगे इसको करना है हमें ऐसे करके डबन अब हमें यहां पर लेना है इस तरीके से चोड़ाई तो यहां पर हम ते इस इस इंच लेंगे इसको ऐसे रखेंगे अब देखिए आरूमल हमारे है भी है तो हम इस तरीके से देख सकते हैं कि हमारी चोड़ाई बराबर है किने जबकि हमने यहां पे इत्ती ली ए40000 इंच की चोड़ाई है इस तरीके से देखिए बराबर आ जाएंगे अब हमें कटिंग का निशान लगाना है यहां पर यहां पर हम लेंगे दो इंच और इसको हमें उपर की साथ इस तरीके से लेके जाना अब देखिए जैसे हमारी मोरी है इसको हमें ऐसे रखना इस तरीके से निशान लगा के कटिंग कर लेंगे जो भी ज्यादा कपड़ाय मोरी पर वह हम काट लेंगे तो यह हमारी दोनों बाजू कट गई सबसे पहले हम नेट को डबल करके जो हमारा साड़ी का कपड़ा इसको हमें डबल करके रखना यहां पे रखेंगे हम अपना पीछे का पंदर अब देगए यहां पे भी हम गले की चौड़ाई द्हाइंच की रखेंगे गले की लंबाई दास इंच लेकिन हम इसमें बनाएंगे मत का गला पीछे की पिलेट का निशान हम इस तरीके से निकालेंगे यहाँ पे रखेंगे हम आगी का यहाँ पे नीचे की साइट हम तुर्पाई करेंगे तो एक इंच हम इसको बड़ा रखेंगे पीछे का हो गया आगे का हो गया और यह हो गया हमारा तीरा बाजू के लिए हमें डबल करना है तो एक बाजू करेंगे यहाँ पे हमारी बाजू हो गई अब यहाँ पे यह कपड़ा बच्छा हुआ है इस में से हमें गले की पट्टिया निकाल ली है कपड़े को करना हमें इस तरीके से तिर्चा अब देखें पट्टी के चोड़ाई हम यहाँ पे रखेंगे एक इंच क्योंकि अस्तल वाली अंदर वाली पट्टी लगाएंगे पीछे का गला तो हम मटका बनाएंगे इस तरीके से सारी पट्टियों को जोड़ लेंगे और यह हमारी बाजू है यह हमारे आगे और वहता आसान और सारल तरीके से गले में पाइप लगाना बताया है आसा करते हूं आपको मेरे वीडियो अच्छी लगी वीडियो को जड़ से जदा शेयर कीजिए जो भी कुछ सीखना चाहते हैं तो आप हमें नीचे कमेंट करके पूछें कि आप क्या सीखना चाहते हैं और ओडर छो प्लीचे करके लेक रहाएं से जो जड़ में टो झाप कि आजए जरा शेकर के आप वीडियो को झावी उले में लागोगी बाम से खाफना बाल फुन है